Hello friends, welcome to my channel. स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। मैं आरपी पटेल बात करूंगा आपसे इस वीडियो में समावेशी शिक्षा के 30 महत्वपूर्ण प्रश्नों की। और अगर आप मेरा चैनल पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, बेल आइकन को भी दबाना मत भूलिएगा, जिससे कि आपको नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन समय से मिलती रहे। पिछली वीडियो अगर आपने नहीं देखे हैं तो आपको डिस्क्रिप्शन में प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, आप उनको भी देख सकते हैं। तो वीडियो बहुत ही अच्छा होने वाला है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा। प्रश्न है, यूनेस्को ने किस वर्ष को विकलांगों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया? उन्नीस सौ बानवे, उन्नीस सौ बयासी, उन्नीस सौ पचहत्तर या उन्नीस सौ पचासी? तो यूनेस्को ने सन उन्नीस सौ बयासी को उन्नीस सौ बयासी को विकलांगों का अंतर्राष्ट्रीय वर्ष घोषित किया। अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस कब होता है? तीन नवंबर, तीन अक्टूबर, छः दिसंबर या तीन दिसंबर? तो अंतर्राष्ट्रीय विकलांग दिवस जो होता है ये होता है तीन दिसंबर को। कब होता है? तीन दिसंबर को होता है। ऑप्शन डी इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्थान कहाँ है? फैजाबाद में, हैदराबाद में, मुरादाबाद में, होशंगाबाद में या सिकंदराबाद में? तो राष्ट्रीय मानसिक विकलांग संस्थान जो है आपका ये है सिकंदराबाद में। ठीक है, ये ऑप्शन इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, आंशिक अंधता को जन्म देता है धूल, धूप, धुआं, ये सभी। आंशिक अंधता को ये सभी यानी धूल, धूप और धुआं ये जन्म देते हैं। ऑप्शन डी आपका सही होगा। अगला है, राष्ट्रीय अपंग विकलांग संस्थान कहाँ है? देहरादून, हैदराबाद, मुंबई, कोलकाता। तो राष्ट्रीय अपंग विकलांग संस्थान जो आपका ये है कोलकाता में। ठीक है, डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय श्रवणहीन विकलांग संस्थान कहाँ है? देहरादून, हैदराबाद, मुंबई, कोलकाता। तो राष्ट्रीय श्रवणहीन विकलांग संस्थान जो आपका ये है ये है आपका मुंबई में। ठीक है, सी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, अपंगता का कारक नहीं है बीमारी, जन्मजात अनियमितता, मनोरंजन या दुर्घटना। देखिए, अपंगता का जो कारक नहीं है वो है मनोरंजन। बाकी सभी हैं बीमारी, जन्मजात अनियमितता, दुर्घटना, ये अपंगता के कारण है, लेकिन मनोरंजन जो है वो अपंगता का कारण नहीं है।
भारतीय संविधान के कौन से अनुच्छेद विकलांग व्यक्तियों के कल्याण से संबंधित है? अनुच्छेद छियालीस बयालीस, अनुच्छेद इकतालीस छियालीस, बयालीस तैंतालीस, चौदह या पंद्रह। तो भारतीय संविधान का अनुच्छेद इकतालीस और छियालीस जो है वो विकलांग व्यक्तियों के कल्याण से संबंधित है। बी ऑप्शन इसका सही है। पोलियोग्रस्त बालक को शारीरिक रूप से विशिष्ट बालकों की किस श्रेणी में रखा जाता है? सांवेगिक रूप से विकलांग, गतीय रूप से विकलांग, बहुल विकलांग या अन्य। तो पोलियोग्रस्त बालक को जो है वो अन्य में रखा जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय दृष्टि बाधितार्थ संस्थान कहाँ है? शिमला, कोलकाता, देहरादून, दिल्ली। तो राष्ट्रीय दृष्टि बाधितार्थ संस्थान जो है ये आपका है देहरादून में, ठीक है। सी ऑप्शन इसका सही होगा। तो आगे बढ़ते हैं अब। विकलांग बच्चों के साथ शिक्षक को कैसा व्यवहार करना चाहिए? प्रेमपूर्ण व्यवहार, उपेक्षापूर्ण व्यवहार, सामान्य से हेय या उदा उदासीनतापूर्ण व्यवहार। देखिए जो विकलांग बच्चे होते हैं उनके साथ शिक्षक को प्रेमपूर्ण व्यवहार करना चाहिए। अगला प्रश्न है, विकलांग बच्चों को शिक्षित करना है धन की बर्बादी है, घाटे का सौदा है, व्यर्थ का कार्य है, सामाजिक कार्य है। तो विकलांग बच्चों को शिक्षित करना जो है ये होता है सामाजिक कार्य। डी ऑप्शन इसका सही होगा। अगला प्रश्न है, मानसिक स्वास्थ्य का अर्थ वास्तविकता के धरातल पर वातावरण से पर्याप्त सामंजस्य करने की योग्यता, ये कथन किसका है? लैडेल, ड्रेबर, स्किनर, नन। को क्या कथन है? मानसिक स्वास्थ्य का अर्थ है वास्तविकता के धरातल पर वातावरण से पर्याप्त सामंजस्य स्थापित करने की योग्यता, ये कथन दिया है लैडल ने। विकलांग जन अधिनियम कब पारित हुआ भारत में? 1990 में, उन्नीस सौ बानवे में, उन्नीस सौ पचानवे में, उन्नीस सौ छियानवे में। देखिए विकलांग जन अधिनियम जो है ये आपका उन्नीस सौ पचानवे में पारित हुआ था। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न ये। टर्मन के अनुसार मानसिक रूप से विकलांग बालक कहलाते हैं जिनकी आईक्यू 80 से कम होती है, 90 से कम होती है, 50 से कम होती है या 70 से कम होती है। देखिए टर्मन के अनुसार मानसिक रूप से विकलांग बालक वो होते हैं जिनकी आईक्यू 70 से कम होती है, ठीक है, याद रखना है आपको। क्या मनसमंदता विकलांगता में शामिल हो सकता है? हाँ, नहीं, हाँ या नहीं या कोई नहीं। देखिए जो मन मानसिक मंदता है वो विकलांगता में शामिल हो सकता है, यानी इसका ऑप्शन आपका पहला सही होगा।
जिन बालकों की आईक्यू सत्तर से कम होती है उनको मंदबुद्धि बालक कहते हैं। ये किसने कहा है? तो ये कहा है क्रो एंड क्रो ने। क्रो एंड क्रो कहते हैं कि जिन बालकों की आईक्यू सत्तर से कम होती है वो होती हैं आपके मंदबुद्धि बालक। अगला प्रश्न है, मानसिक मंदता के प्रकार कितने होते हैं? तीन, पाँच, चार या छः? देखिए मानसिक मंदता के जो प्रकार हैं वो आपके होते हैं चार प्रकार। कौन कौन से? अत्यंत गंभीर मानसिक मंदता आपका पहला है, दूसरा है गंभीर मानसिक मंदता, तीसरा है आपका साधारण साधारण मानसिक मंदता, चौथा है अल्प मानसिक मंदता। ठीक है, तो ये आपको ध्यान रखना है। पिछला वीडियो अगर आपने देखा होगा तो आपको और भी चीज़ें पता होंगी। वंचन बाल सॉरी वंचन बाल जीवन में उद्दीपन दशाओं की न्यूनता है। यह कथन किसका है? गार्डन का, वाल्स का, जारो लिमैक का या रॉस का? देखिए वंचन बाल जीवन में उद्दीपन दशाओं की न्यूनता है, ये कहा है गार्डन महोदय ने। यह कथन किसका है कि वह बालक जो समाज सम्मत आचरणों का पालन नहीं करता है अपराधी होता है? गुड, होली, पेज, स्किनर। तो वह बालक जो समाज सम्मत आचरणों का पालन नहीं करता है अपराधी होता है या अपराधी कहलाता है, ये कहा है किसने? होली ने। अगला प्रश्न है, बालकों एवं किशोरों द्वारा किया गया अपराध जो कानून द्वारा निश्चित आयु के अधीन आते हैं बाल अपराध कहलाता है। ये कथन किसका है? गुड का, पेज का, वाल्स का या स्किनर का? क्या कथन है? बालकों एवं किशोरों द्वारा किया गया अपराध जो कानून द्वारा निश्चित आयु के अधीन आते हैं बाल अपराध कहलाता है। ये कहा है पेज ने। ठीक है, यानी आपका बी ऑप्शन सही होगा। अगला है, विशिष्ट बालक का संबंध है बुद्धि स्तर से, निष्पत्ति स्तर से, आस्तिक स्तर से या सामाजिक स्तर से। देखिए जो विशिष्ट बालक होता है वो बुद्धि स्तर से उसका संबंध होता है। जैसे पिछड़ा बालक, समस्यात्मक बालक, मंदबुद्धि बालक, तो इनकी जो श्रेणियां हैं विशिष्ट बालक की वो आईक्यू के आधार पर जो है निर्धारित की जाती हैं। इसीलिए विशिष्ट बालक का संबंध बुद्धि स्तर से है।
अगला प्रश्न है, टर्मन के अनुसार विशिष्ट बालक की विशेषता है बौद्धिक विकास, शैक्षिक विकास, उत्तम शारीरिक विकास या उपरोक्त सभी। देखिए टर्मन महोदय जो है वो बुद्धि से संबंधित हैं, इसीलिए टर्मन के अनुसार विशिष्ट बालक की विशेषता है बौद्धिक विकास। ठीक है, पहला ऑप्शन इसका सही होगा, चारों ऑप्शन इसके नहीं सही है। प्रतिभाशाली शिक्षक होना चाहिए, कैसा होना चाहिए? अपसारी चिंतक, अपसारी चिंतक, बहिर्मुखी चिंतक या बहुत परिश्रमी। देखिए जो प्रतिभाशाली शिक्षक है वो अपसारी चिंतक होना चाहिए। अपसारी क्या होता है? अपसारी वो होता है जो एक समस्याओं को बहुत तरीके से हल कर सकता है। तो प्रतिभाशाली शिक्षक ऐसा होना चाहिए कि वो एक समस्या को बहुत तरीके से हल कर सके, बहुत तरीके से बच्चों को समझा सके। मतलब एक तरीका नहीं उनको समझ में आ रहा तो दूसरा तरीका, दूसरा नहीं तो तीसरा तरीका। तो प्रतिभाशाली शिक्षक जो है अपसारी चिंतक होना चाहिए। प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है सृजनात्मक विचार, दूसरों से झगड़ा करना, अभिव्यक्ति में नवीनता, जिज्ञासा। तो प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है तो इसका ऑप्शन आपका बी सही है, दूसरों के साथ झगड़ना, ये प्रतिभाशाली होने का संकेत नहीं है। अगला बहुत ही अच्छा प्रश्न है, गतिक कौशल में अधिगम निरोगिता क्या कहलाती है? मैंने काफ़ी बार जो है अधिगम निरोगिता वाला जो मैंने पढ़ाया था तो बताया था, तो ये कहलाता है डिस्प्रैक्सिया। गतिक कौशल कौन से होते हैं? चार होते हैं, सुबोपली, सुबोपली, सुनना, बोलना, पढ़ना और लिखना। इन चारों में जब निरोगिता होती है वो होता है आपका डिस्प्रैक्सिया। ठीक है, डिस्कैलकुलिया आपका गणितीय योग्यता होता है, डिसलेक्सिया आपका पठन योग्यता होता है, डिसग्राफिया आपका लेखन संबंधी योग्यता होता है, डिस्थीमिया आपका गंभीर तनाव की अवस्था होता है, बुलीमिया होता है अधिक भोजन ग्रहण कर मतलब अधिक भोजन ग्रहण करने संबंधी प्रवृत्ति होती है बुलीमिया में। ठीक है, और प्रोजेरिया में होता है प्रोजेरिया, कम आयु में वृद्धावस्था के लक्षण दिखना। तो ये ध्यान रखिएगा आप लोग। अगला है, मानसिक स्वास्थ्य के नियमों को खोजना और उन्हें बनाए रखना अध्ययन का केंद्र बिंदु है। यह कथन है ड्राइवर का, सैफर का, हेल्डफील्ड का, लेडल का। तो ये है आपका ड्राइवर का कथन। डिस्थीमिया क्या है? गंभीर तनाव की अवस्था, पठन विकार, शब्द जंबलिंग विकार, लेखन विकार। देखिए जो डिस्थीमिया है मैंने आपको अभी बताया था कि गंभीर तनाव की अवस्था जो होती है वो होती है आपकी डिस्थीमिया। ठीक है, बहुत ही अच्छा प्रश्न है ये। अगला है, बालक के मानसिक स्वास्थ्य के विकास के लिए पाठ्यक्रम होना चाहिए अत्यंत सरल, अत्यधिक बोझल, क्षमताओं के प्रतिकूल, रुचियों के अनुकूल। तो बालक के मानसिक स्वास्थ्य के विकास के लिए पाठ्यक्रम जो है रुचियों के अनुकूल होना चाहिए, ठीक है, ना ही अत्यधिक बोझिल, ना ही अत्यंत सरल, ना ही क्षमताओं के प्रतिकूल, ठीक है। तो आज का जो है ऑप्शन आपका डी सही होगा। अगला प्रश्न है, शिक्षा पाने में पूर्णतया अयोग्य बालक की आईक्यू होती है पचहत्तर से नब्बे के मध्य, पचास से सत्तर के मध्य, जीरो से पच्चीस के मध्य, पच्चीस से पचास के मध्य। तो शिक्षा पाने में पूर्णतया अयोग्य बालक की आईक्यू जो होती है वो होती है जीरो से पच्चीस के मध्य। इसका ऑप्शन आपका सी सही है। तो इस प्रकार से आज के हमारे तीस प्रश्न जो हैं समाप्त होते हैं। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिएगा और शेयर कर दीजिएगा। Thank you friends.